कुछ डरे नहीं और नाहीं दूसरों को डराएं कोरोना वाइरस के प्रती सबको जागरुख बनाएं नमस्कार मैं हूँ अश्पाक अंसारी और आप देख रहें नियू जोप अंटर्स आपने मजरू सुल्तान तुरी का ये शेर जरूर सुना होगा मैं अकेला ही चला था जानेबे मंजिल लोग आते गए और कारवा बनता गया जी हाँ हम बात कर रहे हैं बीना के एक ऐसे प्रदर्शन की जो बीना के एक एड़्वुकेट भरस्यन के द्वारा तरंगा यात्रा निकाल कर किया गया इस तरंगा यात्रा की खास बात ये थी कि ये प्रदर्शन अकेले ही शुरू हुआ और अकेले ही खत्म हो गया लेकिन इस तरंगाय यात्रा की जो मांगती इसका समर्तन भाजपा को छोड़ का सारी राजनितिक पार्टियां कर रही है देखिए आखिर से एड़ोकेट ने क्यों निकाली तरंगाय यात्रा बैसेत चुनाओ हारने के बाद अक्सर राजनितिक पार्टियां इबियम का दोस्त सरकार पर मड़ देती हैं इबियम का रोना रोने वाली पार्टियां शोसल मेडिया पर अपनी भडास निकाल लेती हैं खेर सच्चाई जो भी हो लेकिन EBM के खिलाब बीना के एक एड़ोकेट भरासेन ने अपने ही अंदाज में एक बिरोध प्रदर्शन कर तरंगा यात्रा निकाली। बहले ही उस तरंगा यात्रा में उनके साथ कोई न रहा हो लेकिन एड़ोकेट भरसेन ने अपने हातों पर तरंगा लेकर पूरे शेर में एबियम के खिलाब अपने प्रोद को जताया है और एबियम बंद करने एबं मोबाइल या बेलेट पेपर से चुनाओ में बोटिंग क बेलेट पेपर से मद्दान सुरु किया जाए चुनाओ संपन्न करा यह जाए क्योंकि एबियम अमेरिका ने उत्पन्न की है और अमेरिका ही ईबियम का उपयोग नहीं अपयोग अवैद है और नेता लोग सर्बदली राजनितिक दलों के नेता एक जो ठोकर सिर्फ सत्ता सीन रहने के लिए विपक्ष में रहने के लिए एबीम का पथ्छ कर रहे हैं और एबीम से चुनाओ लड़ते हैं यदि सर्बदली राजनितिक दलों के नेताओं को एबीम पर एत्राज है तो चुनाओं हारने के बाद ही एत्राज क्यों करते हैं चुनाओं के पहले ही EBM का बिरूद करना चाहिए चुनाओं के पहले ही EBM कर दिया धर्मों का पतन कर दिया जाती का पतन कर दिया चारों तरफ से सिर्फ मौत ही मौत माट रहे हैं सर्ब दली राजने ते गडलों के नेता